इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति।
मैं ब्राह्मण कुल में जन्मा हूं, मैं ब्राह्मण कुल में जन्मा हूं, मैं ब्राह्मण कुल में जन्मा हूं, मैं ब्राह्मण हूं। और इसी अहंकार के कारण साधना तो हुई, देवलोक में गया और देवलोक का आयुष्य पूर्ण कर उस जाति के अहंकार के कारण से, उस कुल के अभिमान के कारण से परमात्मा का सीक्रेट ऑफ कर्मा कहता है, बिना वजह की जिसका तुम अभिमान करोगे भविष्य में उससे विपरीत वस्तु तुम्हें प्राप्त होगी। जिसने ज्ञान का अहंकार किया वो ज्ञान से वंचित हो गया है। जिसने रूप का अहंकार किया वो रूप से वंचित हो गया है। जिसने कुल का अभिमान किया उसे फिर वो कुल नहीं मिलता है। अभिमान करने का मीनिंग है भविष्य में वंचित हो जाना है। जो मिला उसका उपयोग जो करता है वो शिखर पर पहुंचता है। जो मिला उसका जो अहंकार करता है वो खो देता है। अहंकार का मीनिंग ही खो देना है। और उसी के परिणाम स्वरूप वो एक चंडाल के घर में जन्म लेता है। न केवल कुल चंडाल का मिला, वो कैरेक्टर भी एक चंडाल का मिला है। नेचर वैसा ही था। बच्चे खेल रहे थे, बच्चों के साथ ये भी खेल रहा था, लेकिन ये खिलाड़ी नहीं था। खिलाड़ी इनोसेंट होता है, खिलाड़ी किसी को टॉर्चर नहीं करता है। एक खेल में भी दूसरों को परेशान कर रहा था। कोई दौड़ रहा है तो उसके पांव में टांग अड़ा देता था, वो गिर जाता था।
सारे प्रोटोकॉल को ब्रेक करता था। दोस्तों ने देखा ये खेलने लायक नहीं है, उसको आउट कर दिया, तो खेल में नहीं, बाजू में हो जाए। बड़े बुरी तरह से उसको अपमानित कर करके बाजू में बैठा दिया। बच्चे खेल रहे हैं और ये बाजू में उदास बैठा हुआ है, सोच रहा है मैं ऐसा क्यों, क्यों मेरे अंदर ऐसी बातें हैं, क्यों मैं ऐसा व्यवहार करता हूं। और उसी समय वहां पर एक जहरीला सर्प निकला। लोगों ने उस सर्प को पीट करके मार डाला। हरिकेशी देख रहा है। थोड़ी देर के बाद वहां से गांडूल निकला। लोगों ने उसको धूप में से उठा करके छांव में रख दिया। हरिकेशी देख रहा है, मैं कौन हूं, मैं कैसा हूं, मैं इंसान हूं, मैं बच्चा हूं, लेकिन मैं कैसा बच्चा हूं? वो जहरीले सर्प के समान हो या गांडूल के समान हो? मैं जहरीला सर्प हूं, मेरे में विष कहां से आया है, मेरे में जहर कहां से आया है? परमात्मा इसको धर्म ध्यान कहते हैं। अपने अंदर में कषाय क्यों आता है, इसकी खोज करना है। मैं ऐसा क्यों करता हूं, मैं, मैं ये मिस्टेक क्यों करता हूं, मैं गलती क्यों करता हूं? और हरिकेशी खोजने लगा, ये मेरे में जहर क्यों है? मेरी मां में जहर नहीं है, मेरे पिता में जहर नहीं है, उनको सब प्यार करते हैं, उनको सब आदर देते हैं, मैं ऐसा क्यों, मैं ऐसा क्यों हूं, मैं ऐसा क्यों हूं? ये गो डीपली, बहुत गहरे जाना होता है। तब तक मत रुको जब तक अपने सवाल का जवाब नहीं मिलता है। अपने अंदर अपने सवाल के जवाब छिपे हुए हैं। प्रभु कहते हैं उसको तब तक खोजो जब तक जवाब नहीं मिलता है। हरिकेशी बच्चा था लेकिन डीपली गया, डीपली गया, डीपली गया, डीपली गया, भूल गया वो खेल को।
भूल गया वो स्वयं को कि मैं हरिकेशी हूं, भूल गया वो कि मैं चंडाल कुल में जन्मा हूं, भूल गया वो अपने तन को, भूल गया वो अपने परिस्थिति को। वो तो केवल देख रहा है कि मैं कहाँ हूं, मैं कौन हूं, Who am I? Why? और खोजते खोजते उसका अज्ञान दूर हुआ, उसको जाति स्मरण ज्ञान हुआ। जो अपने अतीत की खोज करते हैं वो ज्ञान को उपलब्ध हो जाते हैं। और उसे पता चला कि मैं वही सोमदेव हूं जिसे मुनि की कृपा मिली, योगी की कृपा मिली, लेकिन मैंने अहंकार किया है। इस जन्म में मुझे अहंकार करने का अवसर ही नहीं मिला है। मेरे अहंकार के कारण से मुझे साधना का अवसर भी नहीं मिल रहा है। लेकिन साधनाएं जब याद आ जाती है तो हरिकेशी मुनि, हरिकेशी मुनि बन जाता है, दीक्षित हो जाता है। लेकिन लोग उसको जानते कि चंडाल है, ये चंडाल है। लेकिन उसने अपनी तपस्या की राह पर ऐसे आगे बढ़ा है, ऐसे आगे बढ़ा है कि देवी या देवता उसकी सेवा करने लगे। मांसखमन मांसखमन के पारने कर करके अपने शरीर को उसने सुखा दिया। उसकी नाक ऊपर ऊपर कर उभर करके आई, उसके गाल पिचक गए, मैले कुचले कपड़े पहन करके वो साधना में तन्मय रहता था। ऐसे एक बार एक यक्ष के मंदिर में वो साधना कर रहा है, ध्यान में खड़ा है, और वहीं पर कौशल वाराणसी का राजा, उसकी बेटी भद्रा अपनी सहेलियों के साथ उस यक्ष मंदिर में पूजा करने के लिए आई। और उसी मंदिर में हरिकेशी मुनि ध्यान में खड़ा था, मैले कुचले कपड़े पहना हुआ है। वो प्रदक्षिणा कर रही थी और प्रदक्षिणा करते करते उसने मुनि को देखा है। उसको मुनि नजर नहीं आए, उसको ध्यानी नजर नहीं आया, उसको योगी नजर नहीं आया, उसको उसके चेहरे पर का तेज नजर नहीं आया, उसको केवल उसका शरीर नजर आया, उसके कपड़े नजर आए।
और कपड़ों के आधार पर जो जीते हैं वे कपड़े जैसे ही जिंदगी में फट जाया करते हैं। उसने कपड़ों का मूल्यांकन किया, उस योगी पर थूक दिया, गंदा आदमी है, इस पूजा के समय में है गंदगी के साथ खड़ा है। लेकिन मुनि ध्यान में तल्लीन थे। लेकिन जिस यक्ष की उपासना करने के लिए वो आई थी, वो यक्ष उस मुनि का भगत था, उस मुनि का उपासक था, उस मुनि का सेवक था। उसको अपने श्रद्धे का अपमान स्वीकार नहीं हुआ और उसने उस राजकुमारी को परेशान करने के लिए उसके शरीर में प्रवेश कर लिया। राजकुमारी पागल जैसी हो गई। भूत बाधा होने के बाद कपड़े फाड़ रही है, बाल नोच रही है, उटपटांग बोल रही है। राजा के पास खबर गई, क्या हो गया है? बहुत सारे लोग आए, मांत्रिक आए, तांत्रिक आए। अंदर में एक ने राजा को कहा, इसने मेरे आराध्य का अपमान किया है, जिनकी मैं सेवा करता हूं उसका इसने तिरस्कार किया है। मैं तभी इसको छोड़ूंगा जब इसकी शादी तुम उसके साथ करोगे। संभल जाओ बंधु, क्या पता जिंदगी में जिसका तिरस्कार करते हैं उसके साथ जीने की मजबूरी आ जाए, जिसका दुत्कार करते हैं पता नहीं कब उसके साथ जीने की मजबूरी आ जाए। राजा अपनी बेटी को लेकर के यक्ष के मंदिर में पहुंचा। तपस्वी को कहा, इसको माफ करो, इसकी गलती हो गई, इसको, इसको अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करो। हरिकेशी ने कहा, भाई मैंने तो मैथुन का त्याग किया है, मैं तो जावज्जीव ब्रह्मचर्य के व्रत को स्वीकार कर चुका हूं, मैं इसको पत्नी के रूप में स्वीकार है नहीं कर सकता हूं। क्या जिंदगी बनती है।
कोई स्वीकार नहीं कर पा रहा है। राजा घर ले जाना नहीं चाहता है, उपद्रव को कौन घर ले जाएगा और उपद्रव बढ़ जाएगा। राजा घर ले जा नहीं रहा है, मुनि स्वीकार नहीं कर रहा है। राजा ने सूर्यास्त होने तक मनोहर करने का प्रयास किया है, लेकिन मुनि नहीं माने। राजा वही छोड़ करके चला गया है। कल्पना करो उस भद्रा की क्या स्थिति बनी होगी, जिस पर थूका वो स्वीकार नहीं कर रहा है और पिता घर नहीं ले जा रहे हैं, पड़ी है वहां पर उदास, निराश, हताश, अंदर भी अंधियारा, बाहर भी अंधियारा है। यक्ष ने अपनी माया खेली, उसके साथ रह गया है। दूसरे दिन सुबह उसको कहा घर जाए। रात को बिता करके घर आई, पिता को कहा कि मैं स्वस्थ हुआ, मुझे यक्ष ने छोड़ दिया है। लेकिन जिसको ऋषि की पत्नी बना चुका अब उसके साथ कौन राजकुमार शादी करेगा? जो परित्यक्त है उसके साथ शादी कौन करेगा? पंडितों की सभा बैठी और पंडितों ने कहा ऋषि और ब्राह्मण एक समान होते हैं, इसको किसी ब्राह्मण के साथ शादी कर दो। और जिसने कहा उसी के साथ, रुद्रदेव के साथ राजा ने उसकी शादी कर दी। और रुद्रदेव बड़ा खुश हो गया और उस खुशी में घर लेकर के आया। बहुत दिन बीत गए। एक दिन उसने बड़ा यज्ञ का आयोजन किया, बहुत बड़ा यज्ञ किया है। और ऋषि ने देखा, हर एक किसी ने देखा, ये पाखंड समाप्त होना चाहिए।
जय जिनेंद्र। मैं खुशबू कर्नावट, जयपुर, राजस्थान से। मैंने 2020 में अरहम गर्भ संस्कार का कोर्स किया था। मैं अपने बारे में थोड़ा सा कुछ बताना चाहती हूँ। I am an image consultant, personality development trainer and public speaking trainer. Personality की जब बात करते हैं तो एवरी डे यंगस्टर्स और वुमेन से मेरा पर्सनालिटी एनहांसमेंट को लेकर, अ, काम चलता है, मैं मिलती हूँ।
और पर्सनैलिटी मैं आपको बताऊं, it's not just what you what you see outside. इतने सालों में जो मैंने समझा है, पर्सनैलिटी कम्स फ्रॉम इनसाइड, और हमारा इनसाइड बनाता है हमारे संस्कार। और बच्चे को संस्कार देने का बेस्ट तरीका है गर्भ संस्कार, क्योंकि जो बच्चे को हम गर्भ में सिखा सकते हैं वो बड़े होके शायद सिखाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। तो अरहम गर्भ संस्कार के थ्रू मुझे इतना स्ट्रक्चर्ड तरीका मिला कि जब मैं प्लान कर रही थी बेबी, तो I had an unfortunate incident जिसमें I lost a child pregnancy में, एंड उसके बाद मुझे किसी ने गर्भ संस्कार के, अरहम गर्भ संस्कार के बारे में बताया, और उसके बाद मैंने किया, और फिर मैंने सेकेंड बेबी uh, मेरे हुआ जो uh, मतलब अभी जो बेबी है वो हुआ। And I can't tell you how effective and magical this is. It's like creating your own child, it's like customizing your own child. हम अपने बच्चे को जैसा बनाना चाहते हैं वो हमारे हाथों में है, वो हमारे पास है, और वो है ये अरहम गर्भ संस्कार। You can customize your child and make it as you want. और आजकल के टाइम में जो इतना ज्यादा सप्त के व्यसन यानी गलत चीजें चल रही हैं, पूरी जनरेशन्स बिगड़ रही हैं, हमें बहुत जरूरी है हम अपने बच्चों के संस्कारों पर ध्यान दें ताकि वो आज की भाग दौड़ से, आजकल की नेगेटिविटी से बड़े होकर बच सके। तो मैं रेकमेंड करूंगी, बिकॉज मैं तो देख रही हूँ मेरे बच्चे को, दो साल का मेरा बेटा है, and I see magic, I see how he has come up, and गुरु कृपा से, I mean by touch wood, he is such a intelligent child. इतना सा बच्चा है, सब कुछ समझता है, हर बात। छोटा सा था तब से उसको जो समझाती हूँ वो सब समझ जाता है, जबकि लोग मुझे बोलते हैं तुम पागल हो के इतना सा बच्चा क्या समझेगा, तुम उससे ऐसे बात करती हो। मुझे पूरा विश्वास है मेरा बच्चा हर चीज समझता है। उसको जो मैं बोलती हूँ वो वैसा के वैसा, जब वो छह महीने का था तब से लेकर अभी तक वो सारी बातें एक बड़े जैसे मतलब समझता है, और बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चा है, गुरु कृपा से आगे रहेगा भी। तो इतनी सारी बातें शेयर करने के लिए, विच ऑल्सो इंस्पायर्ड मी, 18 तारीख से, 18 नवंबर से नया कोर्स शुरू हो रहा है ट्रेनिंग का, जिसमें you can be a trainer for गर्भ संस्कार। उसके लिए मैंने तो रजिस्टर कर दिया है, and I am so inspired by it because it's one of the best things you can do to yourself and to others. तो I would request all of you, go register for yourself, see this magic, learn this magic and teach this magic to people. You can save generations. Jai Jinendra, thank you very much.
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री वर्धमान श्वेतांबर स्थानकवासी जैन श्रावक संघ ट्रस्ट, उपाध्याय प्रवर प्रवीण ऋषि चातुर्मास समिति, महावीर भवन, इंदौर।